Hello friends, welcome to A twenty four knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे UNION PUBLIC SERVICE COMMISSION संघ लोक सेवा आयोग की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन, जो कि सिविल सर्विसेज प्री एग्जामिनेशन 2021 और साथ में फ्रेंड्स यहाँ पर इंडियन फॉरेस्ट सर्विस एग्जामिनेशन 2021 के लिए इनवाइट की गई है। इसका ऑनलाइन फॉर्म आप मोबाइल से कैसे फिल कर सकते हैं, इसके बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। फॉर्म का जो ये पोर्टल है वो 4 मार्च 2021 से 24 मार्च 2021 तक ओपन रहेगा और आप इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। कंप्यूटर से अप्लाई करना चाहें, मोबाइल से अप्लाई करना चाहें, कैसे भी कर सकते हैं। मोबाइल से करते समय आपको आपके फ़ोटो, साइन, साथ में फ्रेंड्स आपका आईडी प्रूफ जो कि पीडीएफ फॉर्मेट में रहेगा वो आपको पहले से ही सेव करके अपने पास रख लेना है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिल जाएगा jobrasta डॉट कॉम का, वहाँ पर जाकर आप डिटेल्स को चेक कर सकते हैं। साथ में फ्रेंड्स अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो UPSC का जो ये पोर्टल होता है, यहाँ पर देखिए दो भागों में फॉर्म को फिल किया जाता है। पहला पार्ट होता है part first registration, second part होता है यहाँ पर फॉर्म को अप्लाई करना। तो पहला ही पार्ट इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, तो आप click here for part first करेंगे। आपके सामने यहाँ पर जो भी इंस्ट्रक्शंस हैं, इंस्ट्रक्शंस को आप पढ़ सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आप सबसे लास्ट में आकर यस पर क्लिक करेंगे कि आपने इंस्ट्रक्शंस को रीड कर लिया है। इसके बाद फ्रेंड्स आप आएंगे पार्ट फर्स्ट रजिस्ट्रेशन पे और यहाँ पर देखिए कुछ बेसिक जानकारी फिल करनी है। सबसे पहले आपको फिल करना है नाम। तो नाम आपकी मैट्रिकुलेशन की मार्कशीट के अकॉर्डिंग आप यहाँ पर फिल करेंगे और जो भी नाम आप यहाँ फिल करते हैं ये आपके एक्टिव होने चाहिए। तो आपका जो भी पूरा नाम है वो आप यहाँ पर फिल कर देंगे। इसी तरह से आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है सबसे पहले जेंडर, इसके बाद आपको सेलेक्ट करना है आपका डेट ऑफ बर्थ, तो डेट यहाँ से मंथ और इसके बाद आपका ईयर, वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। अब ये फ्रेंड्स यहाँ पर सेलेक्ट करने के बाद आपके सामने फ्रेंड्स यहाँ पर father name and mother name का ऑप्शन आ जाएगा। इंपॉर्टेंट यहाँ पर यह है डेट ऑफ बर्थ सेक्शन में जो डेट ऑफ बर्थ है वो 21 से 32 साल का आपका एज क्राइटेरिया होना चाहिए। 1 अगस्त 2021 को ये काउंट होगा, तो इस डेट पर आपको ये काउंट करना होगा। इसके बाद यहाँ पर नेशनलिटी है, ये आप यहाँ सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर है आपका मैरिटल स्टेटस, जिसमें आप अपना मैरिटल स्टेटस सेलेक्ट कर लेंगे। नीचे अगर आप पीएच कैंडिडेट हैं तो यस कर सकते हैं और उसके बाद टाइप ऑफ डिसेबिलिटी आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं, नहीं है तो आप यहाँ पर सिंपली नो करेंगे। नेक्स्ट ऑप्शन कम्युनिटी का है, तो यहाँ पर देखिए जनरल अगर आप सेलेक्ट करते हैं, जनरल में आते हैं तो कोई भी यहाँ पर ऑप्शन नहीं मिलेगा। अगर आप ईडब्ल्यूएस में आते हैं तो भी आपको यहाँ पर अपने सर्टिफिकेट नंबर मतलब ईडब्ल्यूएस की जानकारी, ओबीसी, एससी, एसटी सभी में आपको आपके कास्ट सर्टिफिकेट की जानकारी देनी होगी। ओबीसी में एक ऑप्शन एक्स्ट्रा है जो कि नॉन क्रीमी लेयर और क्रीमी लेयर का है। क्रीमी लेयर में मतलब यहाँ पर यह है, अगर क्रीमी लेयर में आप यस करते हैं तो आपको जनरल की तरह यहाँ पर काउंट किया जाएगा, कोई रिजर्वेशन नहीं मिलेगा। अगर आप नो करते हैं उस कंडीशन में फ्रेंड्स आपको यहाँ पर सर्टिफिकेट्स की डिटेल देनी होगी। अब यहाँ पर देखिए जो कि फाइनेंशियल ईयर 1920 और यहाँ पर आपका 17-18, तो यहाँ से आपका ये काउंट होगा। तो आपके पास इन फाइनेंशियल ईयर का ईयर का अगर कास्ट सर्टिफिकेट है तो उसका नंबर आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं।
इसके बाद अगर आप माइनॉरिटी कम्युनिटी में आते हैं तो आप यस या नो कर सकते हैं, मतलब जैन, सिख, बौद्ध, पारसी, मुसलमान। इसके बाद नीचे आपको मिलेगी फीस में छूट है तो यस मिल जाएगा, नहीं है तो नो मिलेगा। जनरल ओबीसी मेल कैंडिडेट को यहाँ पर फीस देनी होगी। अगर आप यहाँ पर फीमेल कैंडिडेट हैं किसी भी कैटेगरी की या फिर आप एससी या एसटी कैंडिडेट हैं तो आपको यहाँ पर देखिए फीस में यस का ऑप्शन मिल जाएगा। एजुकेशन क्वालिफिकेशन या तो आप पास हैं या फिर अपेयरिंग हैं, इन दो ही ऑप्शन आपको यहाँ मिलेंगे। पास कैंडिडेट पास पर, अपेयरिंग कैंडिडेट अपेयरिंग पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर है सब्जेक्ट का कॉम्बिनेशन। तो यहाँ पर देखिए डिग्री आपके पास किसी भी स्ट्रीम में है, किसी भी आपके पास यहाँ पर डिसिप्लिन में है, आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अगर इनमें ऑप्शन नहीं मिलता मान लीजिए आपको, तो आप अदर भी सेलेक्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए आपको ऑप्शन और भी मिल जाएंगे, जैसे ग्रेजुएट डिग्री में आपके पास कम से कम एक सब्जेक्ट मैथ है, फिजिक्स है, स्टेटिक्स है, जूलॉजी है, फॉरेस्ट्री है, केमिस्ट्री, बायो बॉटनी है, तो आपके पास अगर एक सब्जेक्ट भी है तो भी आप इनको चूज कर सकते हैं, या फिर इनके अलावा यहाँ पर आपको जो मल्टीपल ऑप्शन दिए गए हैं ये भी आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पर आपकी डिग्री के अकॉर्डिंग या फिर आपकी क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग यहाँ पर ऑप्शंस आपको मिलेंगे। जरूरी नहीं है सारे ऑप्शन आपको मिले, आपको हो सकता है सिविल सर्विसेज ही मिले या फिर इंडियन फॉरेस्ट सर्विस मिले या दोनों मिले। तो जो भी मिलता है आप जिसके अकॉर्डिंग भी आप अप्लाई करना चाहें वो आप यहाँ पर कर सकते हैं। आप चाहें तो एक ही फॉर्म में दोनों के लिए अप्लाई कर सकते हैं, आप चाहें तो एक के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जैसा आप यहाँ पर सेलेक्ट करना चाहें वो आप यहाँ कर लेंगे। इसके बाद देखिए आपका एड्रेस सेक्शन है, तो इसमें कुछ बताने को एक्स्ट्रा नहीं है। आपका जो भी लाइन फर्स्ट लाइन टू जो भी आप एड्रेस लिखना चाहें वो लिख सकते हैं। यहाँ पर आपको अपना इस, आपका जो स्टेट है, जिस स्टेट से आप बिलोंग करते हैं वो आपको सेलेक्ट करना है, आपका डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है। इसके बाद आपको पिन कोड, आपका मोबाइल नंबर, आपकी मेल आईडी, तो ये बेसिक जानकारी होती है जो कि आपको फिल करनी होगी और ये फिल करने के बाद ही आप यहाँ से कंटिन्यू कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा एज में छूट का। अगर आप एज में छूट मान लीजिए लेना चाहते हैं आप यस कर सकते हैं। इसके बाद क्लिक पर क्लिक कीजिए और आपके सामने जो भी ऑप्शंस हैं इसमें आपका जो भी अप्रोप्रिएट ऑप्शन है आप उसको सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद आप कंटिन्यू कर पाएंगे। अगर आप मान लीजिए नॉर्मल ही एलिजिबल हैं और आपको कोई भी एज रिलैक्सेशन की आवश्यकता नहीं है तो आप यहाँ पर सिंपली नो कर सकते हैं, कंटिन्यू टैब पर क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपको सबसे पहले फोटो आईडी कार्ड सेलेक्ट करना है, तो Aadhaar card, driving licence, PAN card जो भी आप सेलेक्ट करना चाहें कर सकते हैं। अब ये चीज़ ध्यान रखिएगा, जो भी आप ऑप्शन यहाँ सेलेक्ट करते हैं यही आपको अपलोड भी करना है, साथ में अपने एग्जाम सेंटर पर या आगे की जो भी प्रोसेस होगी उस पर आप ये लेके भी जाएंगे, इसलिए आपकी डिटेल्स इस पर बिल्कुल सही होनी चाहिए। इसके बाद है फोटो आईडी कार्ड नंबर, तो आप दो बार एंटर करके उसकी वेरिफिकेशन कर देंगे। यहाँ पर सबसे पहले आपको देखिए इंडिकेट करना है परसेंटेज आपके ग्रेजुएट लेवल में। अगर आप पास आउट कैंडिडेट नहीं है, अपेयरिंग कैंडिडेट है, तो आपको ये ऑप्शन नहीं मिलेगा, ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। अगर आप पास आउट हैं तो ही आपको ये ऑप्शन देखने को मिलता है। अब आपको राउंड फिगर में यहाँ पर डिटेल्स फिल करनी है, राउंड फिगर में डिटेल्स फिल कर दीजिए। सीजीपीए है तो आपको यहाँ पर फ्रेंड्स जो क्रम संख्या 9 है वो आपको चेक कर लेना है और उसको यहाँ पर कन्वर्ट करके आप मेंशन कर सकते हैं।
इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर है नंबर ऑफ अटेम्प्ट, आपके नंबर ऑफ अटेम्प्ट कितने हैं, आपने सिविल सर्विसेज या आईएफएस कितनी बार दिया है, दोनों के लिए अलग-अलग ऑप्शन आते हैं। इसमें आपका सिविल सर्विसेज का पूछा गया है, आप यहाँ पर नंबर्स ऑफ एंट्री कर सकते हैं। नीचे सिविल सर्विसेज के बारे में जानकारी है और उसके बाद आपको कोई ऑप्शन नहीं मिलेगा। अगर आप बॉक्स के लिए अप्लाई करते हैं तो आपको दोनों के लिए अलग-अलग बॉक्स मिलेंगे, उन दोनों के अकॉर्डिंग आपको सेम डिटेल फिल करनी होगी। आपका एग्जाम सेंटर आप कहाँ पर लेना चाहते हैं, एग्जाम सेंटर चूज कर लीजिए। पेपर मीडियम आप कौन सा लेना चाहते हैं वो आप चूज कर सकते हैं। आपको यहाँ पर पेपर नंबर 6 एंड 7 के लिए आपकी जो वैकल्पिक विषय है वो आपको यहाँ पर चूज करनी होगी। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर है लैंग्वेज, आपको अब लैंग्वेज चूज करनी है तो आप यहाँ पर लैंग्वेज चूज करेंगे। इसके बाद अगर आप अरुणाचल प्रदेश या यहाँ से बिलोंग करते हैं तो आप यस कर सकते हैं, नहीं तो आप इसमें नो करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर है आपका लैंग्वेज, तो आप अपने यहाँ से लैंग्वेज दोबारा से सेलेक्ट कर लेंगे। तो आपके अकॉर्डिंग आप जो भी लैंग्वेज यहाँ पर फिर से सेलेक्ट करना चाहें वो आप कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स नीचे आप इसको कंटिन्यू करेंगे। कंटिन्यू करने के बाद आपको फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए मिलता है preview section. Preview section check करना बहुत इंपॉर्टेंट है। रजिस्ट्रेशन का प्रीव्यू चेक कीजिए, अगर आपको लगता है कोई गलती है अपडेट कीजिए, अगर लगता है कोई गलती नहीं है तो सिंपली इस कैप्चा कोड जो भी दिया गया है इसको आप फिल करेंगे और यहाँ से एग्री कर लेंगे। जैसे ही आप यहाँ से इसे एग्री करेंगे आपका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स पार्ट टू रजिस्ट्रेशन में फ्रेंड्स आपको हो सकता है मोबाइल में कुछ इस तरह का एरर शो करे कि आपको डेस्कटॉप और लैपटॉप यूज़ करना है, मोबाइल फ़ोन से आप यहां पर अप्लाई नहीं कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स अगर आपको कुछ इस तरह का एरर दिखता है तो या तो आप मोजिला या फिर आप गूगल क्रोम आप यूज़ कर रहे हैं, आपको यहाँ पर यूज़ करना है पफिन ब्राउज़र। तो फ्रेंड्स जैसा आप यहाँ देख रहे होंगे मैंने इसको खोल लिया है अब क्रोम की बजाय P U double F I N Puffin browser में, और आपके सामने जो पार्ट टू है ये फ्रेंड्स ओपन हो गया है। अब यहाँ पर फ्रेंड्स आपको देखिए करना क्या है, आपके सामने यहाँ पर तीन टिक होते हैं, आपको इसमें रिक्वेस्ट डेस्कटॉप साइट करना है, उसके बाद ही आपका जो ये लिंक है ये ओपन होगा। अब registration number, date of birth और एक कैप्चा कोड डालकर आप पार्ट टू के लिए फॉर्म को फिल कर सकते हैं। लॉगिन करने के बाद फ्रेंड्स अगर आपको पेमेंट का ऑप्शन मिलता है तो आप किसी भी बैंक के क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड से पेमेंट कर सकते हैं। नहीं मिलता है तो आप डायरेक्टली यहां पर आपको मिल जाएगा जो फोटोग्राफ, सिग्नेचर और, और डॉक्यूमेंट्स अपलोड का सेक्शन है जो कि आप पीडीएफ फॉर्मेट में अपलोड करेंगे। नीचे आपको दिए गए हैं सैंपल। तो फ्रेंड्स आप गूगल पर जाकर जेपीजी टू पीडीएफ सर्च कर सकते हैं, अपने यहाँ पर जो भी डॉक्यूमेंट है उसको कन्वर्ट कर सकते हैं। और फोटोग्राफ एंड साइज के लिए फ्रेंड्स आप पिक्सल कन्वर्टर का यूज़ कर सकते हैं गूगल पर जाकर। और अगर आपके पास ये पहले से कन्वर्टेड है तो आप इसे अपलोड कर सकते हैं, या फिर आप मुझे मेल कर सकते हैं A twenty four knowledge at the rate Gmail dot com पर। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको चूज़ फाइल पर क्लिक करना है और यहाँ पर जहाँ पर भी आपकी फ़ोटो सेव है उसको आप चूज़ कर लेंगे।
तो फ्रेंड्स जैसे जैसे आप यहाँ पर अपलोड करेंगे आपको फ्रेंड्स यहाँ पर ऑप्शन मिलते जाएंगे कि ये आपकी डाटा अपलोड हो चुकी है और ये फ्रेंड्स जैसे ही अपलोड होगी इसके बाद आप यहाँ पर अपलोड इमेजेस पर क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद देखिए आपको यहाँ पर प्रीव्यू मिल जाएगा कि आपका ये अपलोड हो चुका है। हो सकता है यहाँ पर आपको ये लोड प्लगिंग ना मिले तो आप व्यू डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर सकते हैं और चेक कर सकते हैं कि अपलोड हुआ है या नहीं हुआ है। इसके बाद ही आप कंटिन्यू टैब पर क्लिक करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको आधार कार्ड नंबर या फिर जो भी आईडी आपने स्टार्टिंग में दी है वो डालकर वेरीफाई करना है। इसके बाद यहाँ से आपको सेंटर चूज करना है। इसके बाद फ्रेंड्स नीचे आपको डिक्लेयर करना है और प्रिंट प्रीव्यू आप चेक करना चाहें कर सकते हैं और उसके बाद यहाँ से आप इसे फाइनल सबमिट कर देंगे। फाइनल सबमिट करने के बाद आपका फॉर्म यहाँ पर फाइनल सबमिट हो जाएगा और आपको मिल भी जाएगा कि you have successfully submitted your application. और सबमिट होने के बाद व्यू या प्रिंट का ऑप्शन मिल जाएगा और यहाँ से आपका एप्लीकेशन फॉर्म आप व्यू कर सकते हैं या प्रिंट निकाल कर अपने पास रख सकते हैं। और प्रिंट ज़रूर सेव करके रखिएगा, साथ में आपके पास एसएमएस एंड मेल भी आ जाएगा, क्योंकि जब आप इसके एडमिट कार्ड निकालेंगे तो रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ बहुत ज़रूरी होता है। तो उस समय प्रॉब्लम आती है आपके पास रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं है तो या तो मेल को संभाल कर रखें, एसएमएस संभाल कर रखें, या फिर फ्रेंड्स आप यहाँ पर इसका प्रिंट आउट भी संभाल कर रखें, क्योंकि बाद में आपको ये भी शो करना होता है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो ये प्रोसेस है वो मैंने आपको सारी कंप्लीट यहाँ बता दी है, कैसे आप UPSC का civil services exam 2021 form fill कर सकते हैं। और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last thanks for watching.